बहुत समय पहले एक जंगल में एक कबुतर रहा करती थी वो बहुत नेक रुधय की थी और वो बड़ी स्वाविमानी थी किसी और के मामले में ताम नहीं अडाती थी अपने काम से ही मतलब रखा करती और वो जंगल के शेर राजा के पास काम किया करती थी उसके साथ एक लोम्री और बिल्ली भी राजा के पास काम किया करते कबुतर दिया हुआ काम समय में पूरा किया करती थी पर लोम्री और बिल्ली तरह तरह के बहाने बना कर काम से मुकर जाया करते थे तुम दोनों के भरों से कोई काम छोड़ना मुश्किल है बेट तुके बहाने बनाते रहते हो इस कबुतर को देख कर तो कुछ सीख लो इस तरह शेर राजा हर बात पर कबुतर से तुलना कर उन्हें डांटा करता लोमडी और बिली को इस बात का बड़ा गुसा आया करता था एक दिन लोमडी और बिल्ली पेड़ के निचे खड़े होकर कुछ बात कर रहे थे इस कबुतर की वज़े से हमें हर रोज डान पड़ती है हाँ भाई कुछ और दिन्यों ही बीटे तो हमसे हमारा काम छूट जाएगा तो अब क्या करें? उसे हम मार देते हैं अरे ओ, क्या कह रहा है तू? हाँ भाई, वो जिन्दा रहेगी, तो हमारी मुसीबत बनकर रहेगी, मार देंगे ना? ऐसा उन दोनोंने तै किया एक दिन शेर राजा ने पड़ोस वाले जंगल के राजा को एक खबर देने के लिए कबुतर को भेजा जब कबुतर वहाँ से जा रही थी, तो रास्ते में लोमडी और बिली ने उसका रास्ता रोका दोस्त, तुम बहुत लंबी यात्रा पे निकली हो ना? बहुत ठक जाओगी, ये लो, ये फ़ल खालो ऐसा कहकर जहर मिलाया हुआ फल उसे खाने के लिए दे देते हैं कबुतर ने पिना एक पल सोचे उस फल को खाया और वहाँ से उड़ चली लोमडी और बिली को राक्ष सानन्द मिल रहा था कबुतर ने रास्ते में ही अपने प्रान त्याग दिये बहुत समय के बीटने के बात भी जब कबुतर वापस नहीं लोटी तो शेर राजा कुफा की पास उसका इंकजार करते ही रहे अगले दिन बिली और लोमडी राजा के पास आए क्या बात है केवल तुम दोनों ही यहाँ आए हो कबुतर कहा है वो कल से आई ही नहीं म्रिगराज समझ में नहीं आता ये बात आपको कैसे बताए क्या हुआ क्या अपने कबुतर के साथ कोई धुरगटना गटी है नहीं म्रिगराज उस कबुतर ने आपको दोका दिया है वो पड़स वाले जंगल के मरगराज से हाथ मिलागर आपके खिलाफ साजिश रच रही है क्या कहा? क्या तुम जो कह रहे हो सच है? मैंने उसे अपना पंची माना, अपने परिवार का हिस्सा माना ठीक है, वो साजिश रच रही है तो वैसे ही सही, आने दो उसे, देख लूँगा शेर को कब उतर पर बहुत खुसा आने लगा अपनी साजिश सफल होने पर लोमडी और बिल्ली मुस्कुरा कर वहां से चले गए उसके बाद लोमडी और बिल्ली शेर राजा के पास रहते हुए, उनके नजरों में अच्छा नाम कमाने की कोशिश कर रहे थे यूँही कुछ दिनों बाद अचानक लोमडी और बिल्ली को जैसे कबुतर उड़ रही हो और वो चिला रही हो, ऐसी आवाजे आने लगी जब वे सो रहे होते या खा रहे होते या नदी के किनारे पानी पी रहे होते तब भी उसके चीखे सुनाई देती उन दोनों के मन में दहशत फैल गए थी, जब शेर उनसे कुछ कहता तब भी कबुतर की गुंच सुनाई देती शेर राजा की कहीं बातों पर भी वो धान नहीं दे पा रहे थे, दोनों बड़े चिड़चड़े हो गए थे उस चिड़चड़ा हट में घुसे से ये क्या रोना रो रही हो, इतनी साजिशों के बाद तुम्हें मारने के बाद भी हमारा पीच्छा नहीं छोड़ोगी शेर जानवरों के जाती में ही जन मलिया है तुमने, अपने स्वात के लिए इतना नीचे गिर गए, जानते हो उसका बुतर की आत्मा क्यों रो रही है, जो उसने किया भी नहीं, ऐसा लांचन उस पे लगाने की वज़े से उसकी आत्मा भटक रही है, इसे स्वाबिमान कहत हैं, अब आज इवन कारावास में रहो, भूक और प्यास से तडब कर मर जाओ, ऐसी उन्हें सजा दे दी, शेर ने आस्मान की और देखकर मुझे माप कर देना मेरे दोस्त कहे कर उसे मापी मांगने लगे, कबुतर की आत्मा आस्मान की और जाती हुई दिखाई दी, कई ब वो जंगल के बाकी पंचियां जैसे कववा, गौरया, कबुतर पर अपना धांस जमा कर जिया करती थी, उनके आहार और उनके घौंसलों को छीन लिया करती थी, उन पर हमला किया करती थी, एक दिन उस चील के मौत हो गई, सभी जानवर और अन पंचियां वहां पर आये, कि अपने उपर गिर गिर कर छीन कर खाया है, कोई फैदा हुआ क्या, ये ऐसी ही यहां पर पड़ी रही, तो अपने पुरे जंगल के लिए अपशकुन रहेगा, इसे जल्दी कहीं दोर फेख दीजिया, ऐसा कहकर मरी हुई उस चील को दोर फेंग देते हैं, उससे संबंदित सारी चीजे जब वो फीक रहे थे, तो उसके घोसले में उन्हें एक अंडा दिखाई दिया, इसका किया अत्याचार काफी नहीं था, जो इसने अपना वारिस भी छोड़ दिया, इसको मारने का पाप भला हम सर क्यूं ले, इसे कहीं दूर फेख दो, ये सोचकर उन्हें ने उस अंडे को दूर छोड़ दिया, वहां से गुजर रही तोते ने चील के उस अंडे को देखा, ये कोई लावारिस अंडा लगता है, ऐसे अपने आँखों के सामें मैं किसे अंडे को क्यों बरबाद होने दूंगी, ये सोचकर उसने अपने घोसले में उस अंडे को ले ज पाला, उस नन्हे से चील ने भी तोते को मा कहकर बुलाया था, उस तोते ने नन्हे से चील को अच्छाई, बड़ों को आदर करना, जरूरत मन की मदद करना और किसी को तुखना पहुंचाना ऐसे अच्छी बाते सिखाई, इसके साथ साथ शत्रु का सामना कैसे करे ये भी सिखाया उसके बाद तोता चील को जंगल के राजा शेर के पास ले गई शेर से उसका परिचे कराया तुम अलग नसल की हो और ये अलग नसल की मैं इसे काम पर कैसे रखूं महाराज मेरी बात का विश्वास करो अगर मेरे बच्चे से कोई गलती हुई तो मैं अपना सेर आप के कदमों में अरपन करूंगी ऐसे जब तोतो ने कहा नन्हे से चील के आँखों में आशु भराए ठीक है तुम्हारी बातों पर विश्वास कर लेता हूँ ये सुनकर तोता बहुत खुश हुई चील को सावधानिया बता कर वो वहां से उड़कर चली गई अब नन्धा सा चील शेर का सेवक बन गया था शेर को जिसपी चीज की जरुरत होती वो उसे पूरा करता सारा जंगल उड़कर जानवरों की समसाय जान लेता उन्हें शेर की सामने लाकर उनका परिश्कार करवाता जंगल के वृद्ध जानवरों की उन्हें आहा देखकर उनकी मदद करता सारा जंगल घूंकर रात में पहरेदारी किया करता पड़ोस जंगल से अगर शेर का कोई दुश्मन उनके सामने आता तो पहले चील आड़े होकर उनका सामना करता चील की इस कुशलता पर जंगल के जानवरूं के साथ साथ शेर भी उसके बहुत सराहना करता नदी में पानी के साथ खेल रहे हाती, आसमान में उड़ रहे पंची और शेर की गुफा के बाहर हर जानवर चील के बारे में ही बाते किया करता एक दिन चील वृद्य भालू के पास उसका आहर पहुंचाने आई मैं तुम्हारा उकर्ज दिन्दगी भर नहीं बूल पाऊंगा, तुम साथ साल जीओ, वैसे तो तर भला तुम्हारी मा कैसे बनी? भालू के पूचने पर चील ने सारी सच्चाई उसे बता दी तब भालू ने ये जाना कि ये चील उस त्रुष्ट चील का अंश है चील के वहाँ से चले जाने के बाद भालू ने उस जंगल के अन्य जानवर और पंचियों को ये पात बता दी सभी जानवर इखटे होकर शेर राजा के पास गए तोता और चील भी वहीं पर थे माहराज इस चील का इस जंगल में रहने का कोई हक नहीं ये उस अत्याचारी चील की संतान है ये आगे चल कर हमारे साथ भी साजिश रचेगी भालू के कही बाद पर बाकी जानवरों ने भी अपनी हामी भरी देखिए जब तक ये नहीं पता था कि ये फलाना चील का अंश है तब तक तो सब ठीक था अब भला ये क्यों नहीं पसंदा रही अगर ये चील नहीं होती तो वृद्ध जानवरों को आहार नहीं मिलता अगर ये चील नहोती तो मेरे प्राण नहीं होते ये नहोती तो जंगल सुरक्षित नहीं होता किसी भी प्राणी का गुन उसके जन्म से नहीं उसकी परवर्रिस से बनता है बारिश का पानी बूत बनती है तो मोती भी उन्हें सच्चा रास्ता दिखाने वाला चाहिए बस तोते की कही बात सुनकर सभी जानवरों ने शर्म से अपना सर जुकाया और वहां से चले गए तोते के भरुसे पर चिल खरी उतर आई थी ये देख कर तोता बहुत खुश हुई